नमस्कार, एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक 40 फीट बाई 40 फीट में बना हुआ एक शानदार घर का अब तक का काम दिखाऊँगा और कितना रुपए का खर्चा आया है इसके बारे में बताऊँगा, कॉलम बीम उसके साथ साथ अंदर का walkthrough के साथ में। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हो कि इस घर का काम को PLASTER तक कंप्लीट किया गया है और इसके साथ साथ मैं जो इस घर का अच्छा चीज़ है उसको भी दिखाना चाहता हूँ। देखिए, जो इस घर का सीलिंग है, जो घर का छत है, उसका कास्टिंग पे अगर आप नज़र डालोगे तो आप पाओगे कि बिल्कुल आपको नीट एंड क्लीन, बिल्कुल फ्रेश यहाँ पे छत नज़र आ रहा है। और आप सोच रहे होंगे कि साथ में इसका भी PLASTER कर लिया गया, लेकिन नहीं दोस्तों, इसका PLASTER नहीं किया गया है। इसका कास्टिंग ही इतना अच्छा किया गया है कि आप देख सकते हो बिल्कुल नीट एंड क्लीन आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। ना सिर्फ इस छत का बात कर रहा हूँ, बल्कि घर का जो हॉल है या फिर रूम है, सारा का यही कहानी है। तो दोस्तों, यहाँ पे मकान मालिक के द्वारा जो PLASTER का जो खर्चा आता है उसे भी बचा लिया गया है, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट इसके ऊपर ही पुट्टी करवाते हुए पेंटिंग का काम किया जाने वाला है। पूरा घर का यही कहानी है, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसका जो कास्टिंग किया गया था उसमें प्लाईवुड का जो जो सेंटरिंग आता है वो प्लाईवुड का सेंटरिंग किया गया, उसके साथ साथ बिना प्लास्टिंग का ही यहाँ पे कास्टिंग किया गया। देख सकते हो, उसके बावजूद भी कितना अच्छा यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो फिनिशिंग है वो आया है। इसके साथ साथ यहाँ पे कंक्रीट वायल और कंक्रीट टेप का उपयोग भी किया गया, जिसके कारण इतना अच्छा फिनिशिंग यहाँ पे मिस्त्री ने और ठेकेदार ने दे पाया है। तो दोस्तों, एक सैल्यूट तो बनता है। तो देखिए, इस तरीके से इस घर का काम किया जा रहा है। इस घर में आपको चार बेडरूम के साथ साथ hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ आप सीढ़ी भी आसानी के साथ सामने की तरफ बना हुआ देख पा रहे हो। इस घर का जो भी बाहर का ग्रिल है उसे लगाने का काम चल रहा है और PLASTER का काम है वो अंदर तक कंप्लीट हो चुका है और बाहर से जो PLASTER का काम है वो चल रहा है। ये है इस घर के लिए किचन। तो देखिए, इस ढंग से इस घर को बनाया जा रहा है। अंदर का जो भी दीवार है पार्टीशन वाल, उसे 10 इंची के साथ यहाँ पे रखा गया है। अंदर से PLASTER का काम कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों, अब चलते इस घर के बाहर और देखते हैं कि आखिर घर को बाहर से किस तरीक़ा से बनाया जा रहा है। तो आप आसानी के साथ यहाँ पे देख सकते हो कि ये दो अच्छे खिड़की का डिजाइन आपको घर के साइड एलिवेशन में देखने को मिल रहा है और कॉर्नर पे आपको इस घर के लिए एक सुंदर सा portico भी न, बना हुआ नज़र आ रहा है। तो अगर आपके पास भी जगह हो या फिर आप घर के बाहर या, या फिर कम जगह है तो आप घर का जो कॉर्नर है वहाँ पे भी इस तरीक़ा से portico का निर्माण आसानी के साथ करवा सकते हो। दोस्तों, जो इस घर का कॉलम लगाया गया है वो टोटल 16 कॉलम के साथ इस घर को बनाया जा रहा है और प्रत्येक कॉलम का जो साइज है वो 10 इंची बाई 10 इंची का ही रखा गया है। और उसके साथ साथ ये देख सकते हो 10 इंची बाई 10 इंची का कॉलम, उसके साथ साथ जो इसमें सरिया लगाया गया है उसमें चार सरिया का प्रयोग किया गया है।
उसके साथ साथ घर का प्लिंथ लेवल का बात किया जाए तो देख सकते हो ग्राउंड लेवल से लगभग तीन फीट के आसपास का यहाँ पे प्लिंथ बीम को लगाया गया है और दस इंची बाई दस इंची का इसका भी साइज है, जिसमें चार सरिया का प्रयोग किया गया था। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और चलते हैं इस घर के साइड एलिवेशन की तरफ। तो देख सकते हो साइड एलिवेशन में दो अच्छा डिजाइन का आपको खिड़की भी नजर आता है और उसके साथ साथ जो घर का portico बनाया है लिंटल लेवल पर, वहाँ पे भी कुछ पट्टी का डिजाइन आपको नजर आ जा रहा है, जहाँ पे आप डिफरेंट कलर का पेंट करते हुए इसका लुक को बढ़ा सकते हो। मैं आपको फिर से अभी दिखाने वाला हूँ। देखिए कुछ इस तरीके से इस खिड़की का बनावट है, ऊपर से स्लोप डिजाइन है, उसके नीचे में आपको थ्री से फोर स्टेप डिजाइन है, नीचे में बॉक्स नुमा डिजाइन बनाया गया है। इस तरीके से खिड़की का काम करवाते हुए बाद में उसे अच्छे तरीके से PLASTER करते हुए कुछ इस ढंग से आपको खिड़की है वो मिल जाता है। तो देखिए कुछ इस ढंग से इस घर का काम को किया जा रहा है। 1600 square feet में ये बनता हुआ घर है, जहाँ पे आपको चार बेडरूम के साथ hall, dining area, kitchen, toilet, bathroom के साथ साथ सीढ़ी देखने को मिलता है। मैंने बताया कि अंदर से किस तरीके से चौखट लगाने का काम लकड़ी का चल रहा है और बाहर में जो ग्रिल है टेन एम एम का स्क्वायर का सरिया के साथ यहाँ पे काम किया गया है। काम ऑलमोस्ट आप देखा जाए तो PLASTER तक कंप्लीट हो चुका है, थोड़ा बहुत काम बाकी है। बात कर लिया जाए कि 1600 square feet में बन रहे घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपए का खर्चा आया है, तो अब तक इस घर को बनाने में लगभग 15 लाख रुपए के आसपास में खर्चा है वो आ चुका है। इस घर को 1600 square feet में बनाया जा रहा है। दोस्तों अगर आप भी 1600 square feet के आसपास का एरिया में घर बनाने वाला है तो आपको 14 से 15 लाख का एस्टिमेशन रखना चाहिए। जहाँ पे इस घर को बनाया जा रहा है वहाँ पे एक जो टर्बो है बालू का कीमत साढ़े चार हज़ार रुपये के आसपास में है, एक ईंट का कीमत छः से सात रुपये के आसपास में है और एक बैग सीमेंट का कीमत साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास में आसानी के साथ मिल जाता है। दोस्तों अगर आप मेरे पुराना व्यूअर हैं तो आपको ज़रूर पता होगा कि मैंने इस घर का वीडियो आप लोग के लिए पहले भी दिखाया था, इस घर का फ्रंट एलिवेशन और इस घर का walkthrough वीडियो भी मैंने पहले आप लोग को दिखा दिया था। तो दोस्तों ये जो वीडियो था construction cost के रिगार्डिंग था, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, बुरा लगा है तो वीडियो को डिसलाइक कीजिएगा, लेकिन दोनों ही केस में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको घर बनाने से संबंधित डेली बेसिस पे घर बनाने से संबंधित वीडियो इस चैनल पे आपको मिलता रहेगा, जहाँ से आप बहुत सारा चीज़ फ्री में सीख सकते हो। तो बहुत ही जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात और पूरी Nirala Construction टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।